नमस्कार मित्रों, मैं दुर्गा प्रसाद मिश्र मृच्छकटिक के सातवें अंक की इस कक्षा में आप लोगों का स्वागत करता हूं। इसमें हम लोग मृच्छकटिक का सातवां अंक देखेंगे। सप्तमो अंक। ततः प्रविशति चारुदत्तो विदूषकश्च। ततः इसके बाद चारुदत्त और विदूषक का मंच पर प्रवेश होता है। इसके पहले चारुदत्त के प्रवहण में आर्यक चढ़ करके चारुदत्त के पास आ रहा है, जबकि चारुदत्त सोच रहा है कि उसके पास वसंत सेना आ रही है और वसंत सेना स्थावरक चेट जिस प्रवहण को ले जा रहा था, यानी सकार के प्रवहण को, उसमें वसंत सेना सकार के पास जा रही है। तो विदूषक कहता है, भो पश्य पश्य पुष्पकरंडक जीर्णोद्यान सस्त्रीकताम। देखिए देखिए हे मित्र चारुदत्त, पश्य पश्य देखिए देखिए पुष्पकरंडक जीर्णोद्यान की, इस पुष्पकरंडक नामक जीर्णोद्यान की सस्त्रीकता यानी शोभा को देखिए, शोभाशालिता को देखिए, क्योंकि बसंत सेना के इंतजार में ये लोग अपना मन बहला रहे हैं। चारुदत्त कहता है, वयस्य हे मित्र, एवं एतत् एतत् मन यह एवं मन ऐसा ही है, तथा ही क्योंकि वणिज इव भान्ति तरवः पर्ण्यानीव स्थितानि कुसुमानि शुल्कमिव साधयन्तो मधुकर पुरुषाः प्रविचरन्ति। कि यहाँ पर जो तरवह यानी वृक्ष हैं वो वणिज इव भांति, वणिक की तरह, बनियों की तरह भांति माने सुशोभित हो रहे हैं। और पढ़ने मतलब होता है बेचने योग्य वस्तुएं, तो यहाँ पर जैसे कुसुम है, फूल हैं, वो पर्ण्यान इव यानी बेचने योग्य वस्तुओं की तरह स्थित हैं। और शुल्कमिव साधयन्तः, और शुल्क यानी टैक्स को इव माने मानो, साधयन्तः माने लेते हुए, मधुकर पुरुषाः, मधुकर यानी भौरे रूपी पुरुष यानी जो टैक्स लेने वाले लोग हैं वो प्रविचरंत यानी घूम रहे हैं। मतलब उस बगीचे में जो वृक्ष हैं उनकी तुलना यहाँ बनियों से की, व्यापारियों से की, कि तरु जो हैं वृक्ष हैं वो व्यापारियों की तरह हैं और उन वृक्षों के जो फूल हैं वो वहाँ पर बेचने योग्य वस्तुओं की तरह हैं। और जो उन फूलों से जो रस ले रहे हैं, ऐसे भंवरे रूपी जो पुरुष हैं वो शुल्क यानी कि फूलों का रस ले रहे हैं, टैक्स ले रहे हैं। तो शुल्क जो है वो यहाँ पर माने पुष्प का रस जो है, फूलों का रस वो शुल्क की तरह है। और वहाँ पर टैक्स लेने वाले लोग जो वो भंवरे हैं वहाँ पर, माने टैक्स लोग लेने वाले लोगों की तरह भंवरे हैं।
तो विदूषक कहता है कि भोहो इदम असंस्कार रमणीयम शिलातलम उपविशतु भवान। इस असंस्कार रमणीय मतलब जो संस्कार करके रमणीय बनाया गया ऐसा नहीं, बिना संस्कार के ही, बिना उसको घिस करके और रमणीय यानी जो अत्यंत सुंदर है, इदम माने यह, असंस्कार माने बिना घिसे ही, रमणीय माने अत्यंत सुंदर है, ऐसे शिलातल यानी पत्थर के ऊपर उपविशत माने बैठी है भगवान माने आप। बात समझ में आ गई? <clears throat> तो चारुदत्त कहता है, उपविश्य माने बैठ करके, भयस्य, हे मित्र, चिरयति वर्धमान कहा जो वर्धमानक चेट मैंने उसको आज्ञा दी थी कि बसंत सेना को सुबह सुबह ही ले आना तो वो चिरेत मैंने देर कर रहा है, वर्धमानक चेट देर कर रहा है। तो विदूषक कहता है कि भणितो मया वर्धमान कहा मेरे द्वारा वर्धमानक को भणिता मैंने कहा गया था, मया मैंने मेरे द्वारा वर्धमानक को भणिता कहा गया था कि वसंत सेनाम गृहीत्वा लघु लघु आगच्छ, वसंत सेना को गृहीत्वा माने लेकर के लघु लघु माने शीघ्र शीघ्र आगच्छ माने आ जाना। तो चारुदत्त कहता है, तत् किम चिरेति, तत् माने तो किम माने क्यों चिरेत माने देर कर रहा है? तत् माने तो किम माने क्यों चिरेत माने देर कर रहा है? तो क्यों देर कर रहा है? फिर चारुदत्त अनुमान लगाता है कि किम याति अस्य पुरः शनैः प्रवहणं तस्यांतरं मार्गते, भग्नेक्षे परिवर्तनं प्रकुरुते छिन्नेऽथवा प्रग्रहः। कर्मान्तोज्झितदारुबारितगतिर्मार्गान्तरं याचते, स्वैरं प्रेरित गोयुगः किमथवा स्वच्छन्दमागच्छति। भग्नेक्षे परिवर्तनं प्रकुरुते। देखो, किम माने क्या? याति माने जा रहा है, अस्य माने इसके पुरः माने सामने पुरः माने सामने, शनैः माने धीरे धीरे प्रवहण माने कोई और गाड़ी। क्या इसके सामने कोई दूसरी गाड़ी चल रही है? तस्य माने जिसके अंतरम मार्गते, अंतरम यानी कि उसको मतलब उसको उसके आगे निकलने का जगह मार्गते माने खोज रहा है। जैसे कोई मेरे आगे बड़ा वाहन जा रहा हो और रास्ते में अब वो बीच में चलाए जा रहा है और धीरे धीरे जा रहा है, अब हम ऐसी जगह खोज रहे हैं जहाँ पर थोड़ी रास्ता चौड़ी हो और उसके किनारे से हम अपनी गाड़ी निकाल के ले जाएँ। तो वही समस्या आ रही है कि किम माने क्या याति माने जा रही है, अस माने इसके पूरा माने आगे सनही माने धीरे धीरे प्रवहण माने कोई दूसरी गाड़ी। ये तस्यांतरम मांगते मार्गते, उसके अंतर को ये मांग रहा है मतलब खोज रहा है। उसके अंतर को जो है मार्गण माने खोज रहा, अन्वेषण कर रहा है, उसके अंतर माने आगे निकलने की जगह को। अथवा भग्नेक्षे परिवर्तनम प्रकृति, अथवा जो अक्ष है, अक्ष माने पहिया जो है वो भग्न माने टूट गया है तो उसके परिवर्तन को प्रकृति माने कर रहा है। भग्ने अक्षय माने पहिया टूट जाने पर क्या है, परिवर्तन को कर रहा है, परिवर्तन माने पहिया बदल रहा है।
अथवा धुरा टूट गया है उसका परिवर्तन कर रहा है। छिन्ने अथवा प्रग्रह, छिन्नो अथवा प्रग्रह, छिन्नो अथवा प्रग्रह यानी प्रग्रह यानी लगामें जो हैं, क्या वो छिन्न माने टूट हो गई, टूट गई हैं, अथवा माने अथवा प्रग्रह माने जो लगामें हैं वो छिन्न माने टूट गई हैं, जिसके द्वारा जो बैलों को नियंत्रित करने वाली रस्सियाँ हैं वो टूट गई हैं। अथवा कर्मांतोजित दारुवारित गतिर, यहाँ कर्मांत नहीं वर्मांत है, वर्मांत मतलब मार्ग, तो मार्ग के अंत यानी कि मध्य में, वर्म, वर्म कहते हैं मार्ग को, वर्तम, ये वर्म नहीं है वर्तम है, तो वर्तम यानी मार्ग, क्योंकि वर्तमन कहते हैं मार्ग को, तो वर्म, वर्मा, वर्तमांत, तो वर्तम यानी मार्ग के अंत माने बीच में, उज्जित का मतलब है त्यागी गई, मतलब त्यागी गई का मतलब जैसे कोई पेड़ काट के डाल दिया है रास्ते के बीच में, तो वर्तम यानी मार्ग के अंत माने मध्य में, बीच में, उज्जित माने काट करके डाल दी गई, त्याग दी गई, दारू माने लकड़ी, उसके कारण बारित गति, गति रुक गई है जिसकी, यानी कि हो सकता है दूसरे रास्ते से ला रहा हो या फिर उसको हटा के ला रहा हो, तो वारित गति वाला जिसकी गति का निवारण कर दिया गया है, ऐसा मार्गांतरम याचते, ऐसा होकर के क्या वो मार्गांतर यानी दूसरे मार्ग को याचते मतलब मांग रहा है, प्रार्थना कर रहा है कि चलो दूसरे मार्ग से निकल जाते हैं, ऐसा कर रहा है क्या। स्वैरम प्रेरित गोयुगः किमथवा स्वच्छंदम आगच्छति, अथवा जो वर्धमानक है वह स्वैरम माने आराम से, प्रेरित गोयुग, गोयुग मतलब दो दो आ, मतलब बैलों को, गोयुग मतलब युग मतलब दो, तो गोयुग यानी दो बैलों को प्रेरित करता हुआ, स्वैरम माने स्वच्छंदता से, धीरे धीरे आराम से जो है गोयुगों को, दोनों गायों को प्रेरित माने दोनों बैलों को प्रेरित करता हुआ, कि माने क्या अथवा स्वच्छंदम आगच्छति, स्वच्छंदम मतलब आराम से धीरे धीरे आ रहा है, स्वच्छंदता से आ रहा है, क्या कारण है। अथवा वर्तम के मध्य में उज्जित मने जो काट के डाल दी गई ऐसी दारू लकड़ी के बारित मतलब के कारण निवारित हो गई है गति जिसकी, ऐसा वर्धमानक दूसरे मार्ग को, मार्गांतर को याचते मतलब मांग रहा है, मार्गांतर के पास जा रहा है। <clears throat> तो प्रवेश करके अब जो है उसका प्रवेश होता है।
वस्तुतः असल में हुआ ये था कि उसको पकड़ लिया था ना चेट को, जो वर्धमानक चेट है उसको तो पकड़ लिया था चंदनक और बीरक ने, तो इसीलिए उसको लेट हो गया। नहीं तो दूसरी बात यह है कि वो शुरू में भी उधर गलती कर दिया था, वो उधर आ, जो यान का अस्तरण था उसको भूल गया था। तो प्रविश्य मैंने प्रवेश करके गुप्त आर्यक प्रवहणस्था, अब चेट प्रवेश करता है अपने प्रवहण पर यानी गाड़ी पर स्थित होकर के, जिसमें गुप्त माने छिपा हुआ है आर्यक, ऐसे प्रवहण पर अस्थ मतलब स्थित होकर के चेट प्रवेश करता है। समझ आ गया? गुप्त माने छिपा हुआ है आर्यक, जिस प्रवहण पर ऐसे प्रवहण माने गाड़ी में स्थित होकर के चेट प्रवेश करता है। वो कहता है यातम गावो यातम, यातम माने चलो चलो, गावो मतलब बैलों, यातम दौड़ो, बढ़ो बढ़ो। तो अब आर्यक जो है स्वगतम माने अंदर ही अंदर, आर्यक स्वगतम माने अंदर ही अंदर बोलता है कि नरपति पुरुषाणाम दर्शनात् भीत भीतः सनिगड़ चरणत्वात् सावशेषापसारः अविदितमधिरूढ़ो यामि साधुस्तु याने परभृतिव नीडे रक्षितो वायसी भी। मतलब क्या है, वो सोच रहा है कि चारुदत्त के पास जब मैं पहुंच जाऊंगा तो क्या चारुदत्त मेरी रक्षा करेगा या चारुदत्त से मुझे कोई डर है, ये सब बातें वो सोच रहा है। फिर निष्कर्ष निकालता है कि चारुदत्त शरणागतों की रक्षा करने वाला है, इसलिए वो मेरी अवश्य रक्षा करेगा। तो नरपति पुरुषाणाम, नरपति यानी राजा के पुरुष यानी जो सिपाही लोग हैं, उन सिपाहियों के दर्शनात् माने देखने से भीत भीता मतलब और बहुत ज्यादा डरा हुआ, क्योंकि बीच में चंदनक बीरक रूप सिपाही मिल गए थे, वो तो चंदनक ने बचा लिया उसको, नहीं तो नरपति यानी राजा के पुरुष माने सिपाहियों को दर्शनात् देखने के कारण भीत भीता माने अत्यंत डरा हुआ। और स्वनिगड़ चरणत्वात् सावशेषापसारः, स्वनिगड़ यानी कि बेड़ियों के सहित चरण माने पैर होने के कारण, निगड़ यानी बेड़ियां, तो बेड़ियों के सहित चरण यानी पैर होने के कारण सावशेषापसारः यानी अब जिसके अपसार माने भागने में और अवशेष माने बचा हुआ है अभी, मतलब भागने जो पूरी तरह से भाग नहीं सकता है। बात समझ में आई कि नहीं? सावशेष माने अभी कुछ बचा हुआ है, अपसार माने भागना जिसका मतलब जो अभी अपनी इच्छा से पूरी तरह से भाग नहीं सकता है क्योंकि इसके पैरों में बेड़ियां पड़ी है। और अविदित मधिरूढ़ो यामि साधोस्तु याने, अविदितम माने बिना जाने ही, अधिरूढ़ माने चढ़ गया हूँ, यामी माने जा रहा हूँ, साधो हो यानी चारुदत्त के, तू मतलब तो, याने माने यान में, मैं चारुदत्त के यान में जा तो रहा हूँ, अविदितम माने बिना जाने ही, अधिरूढ़ माने चढ़ा हुआ, यामी जा रहा हूँ, साधु यानी सज्जन चारुदत्त के यान में। परभृत इव नीड़े रक्षितो बायसी भी, जिस प्रकार से नीड यानी कि घोंसले में बायसी भी माने कौओं के द्वारा परभृत परभृत यानी कोयल को इव माने जिस प्रकार से नीड माने घोंसले में रक्षिता मतलब रक्षा की जाती है। तो रक्षित किया जाता है जैसे परभृत माने कोयल, उसी प्रकार से मैं भी उस चारुदत्त के यान में, चारुदत्त के वाहन में मैं चढ़ करके जा रहा हूँ और उसके बिना जान के ही, बिना जान, जाने ही। परभृत माने कोयल, बायसी यानी जो का, कौवा, क्योंकि जो कोयल होती है वो अपना अंडा कौवे के घोंसले में रख देती है और फिर जो कौवी रहती है वो उस अंडे को अपना अंडा समझ करके उसकी रक्षा करती है, पालन पोषण करती है। तो उसी प्रकार से चारुदत्त के यान में आर्यक चढ़ गया है और दूसरे के द्वारा रक्षा किया जा रहा है। परभृत क्योंकि अगर यही उसके, उसमें न चढ़ा होता, कहीं और होता तो चंदनक इसको अवश्य पकड़वा देता। लेकिन चंदनक ने सोचा कि चारुदत्त के वाहन है तो चारुदत्त के ऊपर भी राजा अनुशासन करेगा, इसलिए उसने इसको छोड़ दिया। तो परभृत इव नीड़े, नीड़ में यानी घोंसले में जिस प्रकार से परभृत माने कोयल की तरह जैसे कौ, कौवियों के द्वारा कोयल को रक्षित किया जाता है, उसी प्रकार से मैं भी इसके यान में चढ़ा हुआ सुरक्षित हूँ। फिर कहता है, अहो, अरे, नगरात सुदूरम अपक्रांतो अस्मि, नगर से सुदूरम माने बहुत दूर, अपक्रांत माने भाग भाग आया अस्मि माने हूँ। तत् माने तो किम माने क्या अस्मात् प्रवहणाद अवतीर्य, तत् माने तो किम माने क्या अस्मात् माने इस प्रवहण माने गाड़ी से अवतीर्ण उतर करके वृक्षवाटिका गहनम प्रविशामि। गहन माने बहुत जो सघन वृक्षों की वाटिका में प्रवेश कर जाऊँ। उताहो माने अथवा प्रवहण स्वामिनम पश्यामि। प्रवहण यानी गाड़ी के स्वामी यानी चारुदत्त को पश्यामि देखूँ। अथवा कृतम वृक्ष वाटिका गहनेन। वृक्ष वाटिका गहन में प्रवेश करने से कृतम माने व्यर्थ है, न प्रवेश करना नहीं करना चाहिए। क्यों? अभ्युपपन्न वत्सलः खलु तत्र भवान आर्य चारुदत्तः श्रूयते। आर्य तत्र भवान माने पूजनीय जो आर्य चारुदत्त हैं, खलु निश्चित रूप से अभ्युपपन्न यानी शरणागतों के वत्सल यानी प्रेमी हैं। अभ्युपन्न माने शरणागतों के ऊपर वत्सल यानी कृपा दिखाने वाले हैं। ऐसे खलु निश्चित रूप से तत्र भवान पूजनीय आर्य चारुदत्त श्रूयते मैंने सुने जाते हैं। तत् माने तो प्रत्यक्षीकृत्य गच्छामि, तत् माने तो प्रत्यक्षीकृत माने उनको प्रत्यक्ष देख करके गच्छामि माने जाऊँगा। तो अब वो बोलता है कि सतावद अस्मद व्यसनार्णवोत्थितं निरीक्ष्य साधु समुपैति निर्वृतिं शरीरमेतद् गतमीदृशीं दशां धृतं मया तस्य महात्मनो गुणैः। माने सह माने वह चारुदत्त, तावत माने तो अस्मद माने मेरे, व्यसन माने दुख रूपी अर्णव यानी समुद्र से उत्थित मतलब निकले हुए, निर्वृत्ति यानी ये जो मेरी प्रसन्नता है इसको निरीक्ष माने देख करके साधु माने वह समुपैत माने प्राप्त करेगा। अथवा यहाँ पर उत्थितम शरीरम इस प्रकार से हम अन्वय कर सकते हैं कि या फिर उत्थितम माम, और निर्वृत्ति का मतलब है खुशी, आनंद, सुख को। तो देखो, सह माने वह चारुदत्त, साधु माने सज्जन वह चारुदत्त, समुपैति माने प्राप्त करेगा, निर्वृत्ति यानी सुख को, चारुदत्त सुख को प्राप्त करेंगे, निरीक्ष माने देख करके। <coughs> कैसे? तावत माने तो अस्मत माने हमारे व्यसन माने दुख रूपी अर्णव यानी सागर से उत्थित माने निकले हुए माम माने मुझको निरीक्ष देख करके वह साधु निर्वृत्ति यानी सुख को समुपैत माने प्राप्त करेंगे। और शरीरम एतद गतम ईदृशीम दशाम धृतम माने मेरा जो शरीर है, यह शरीर में तत् माने यह जो शरीर है, और ए गतम ईदृशीम दशाम माने इस प्रकार की दशा यानी अवस्था को, ईदृशीम इस प्रकार की दशा अवस्था को गतम माने पहुँच गया जो मेरा शरीर है, वह धृतम माने आज भी धारण है। यानी कि मैं जो पकड़ लिया गया था सिपाहियों के द्वारा तो ईदृशी माने ऐसी दुर्दशा में गतम माने पहुँच गया, प्राप्त किया गया, जो दुर्दशा को प्राप्त जो मेरा शरीर, एतत् शरीरम यह शरीर है, यह धृतम माने अभी भी धारण किया हुआ है, ज़िंदा है तो मया माने मेरे द्वारा धारण किया गया है तो तस्य महात्मनो गुण ही, तस्य माने उसी चारुदत्त रूपी महान पुरुष, महापुरुष के गुणों के द्वारा ही यह धारण किया गया है। इसीलिए अस्मद माने मेरे व्यसन रूपी अर्णव यानी सागर से, दुख रूपी सागर से उत्थित माने निकले हुए माम निरीक्ष मुझको देख करके वह साधु सज्जन अवश्य निर्वृत्ति यानी सुख को समुपैत माने प्राप्त करेंगे। सह साधु माने वह वह साधु, वह सज्जन चारुदत्त। ठीक है? और यहाँ पर वंशस्थ छंद है। चलिए। आप कहते हैं कि चेट बोलता है कि इदम तद उद्यानम, यह वो उद्यान है, यावद उपसर्पामि। चलो इसमें पास चलता हूँ। उपसृत्य माने पास जाकर के आर्य मैत्रेय, ऐसा ज़ोर से आवाज़ लगाता है। तो विदूषक कहता है, भोह प्रियम ते निवेदयामी वर्धमान को मंत्रयति। हे मित्र, ते माने तुम्हारा प्रियम माने प्रिय निवेदयामि निवेदित कर रहा हूँ कि वर्धमान का मंत्रियति, वर्धमानक आवाज़ लगा रहा है। आगतया बसंत सेनया भवितव्यम, बसंत सेना को आ गया होना चाहिए। चारुदत्त कहता है, प्रियम न प्रियम, न माने हमको ये प्रियम है, बहुत प्रिय बात है कि बसंत सेना आ गई है।
तो विदूषक कहता है कि दास्याह पुत्र, अरे नीच, किम चिरायतो असी, क्यों देर किया है तू? किम चिरायतो असी माने क्यों तूने देर की है? दास्याह पुत्र माने अरे नीच, किम चिरायतो असी, क्यों तूने देर की है? तो चेट कहता है कि आर्य मैत्रेय, हे आर्य मैत्रेय, माँ कुप्य, गुस्सा मत करिए। यानास्तरणम विस्मृतम इति कृत्वा गतागतिम कुर्मः शिरायतो अस्मि। मैं यान का जो बिछौना था, बिछावन था, उसको भूल गया था गाड़ी का, जिस पर बैठा करके बिछावन आसन भूल गया था। तो विस्मृतम मैंने भूल गया था, इति कृत्वा ऐसा करने, ऐसा इति कृत्वा मैंने ऐसा करने, ऐसा होने से गतागति मैंने जाना आना मैंने किया, दोबारा फिर से मैं गया आया, उस बिछावन को लाया। तो गतागति मतलब जाना आना, कुर्वन मैंने करते हुए चिरायता अस्मि मुझे थोड़ा देर लग गई। चिरायता मैंने देर लग गई, चिरायता अस्मि यानी थोड़ा देर हो गया, लेट हो गया मैं। तो चारुदत्त कहता है अरे वर्धमानक परिवर्तय प्रवहणम, इस प्रवहण माने गाड़ी को परिवर्तन माने उल्टा करो। और हे सखे मैत्रेय अवतारे बसंत सेनाम, हे सखे मैत्रेय बसंत सेना को उतारो। तो विदूषक मैत्रेय जो विदूषक है वो बोलता है कि किम निगडेन बद्धौ अस्याः पादौ येन स्वयं नावतरति। कि माने क्या निगडेन माने बेड़ियों से बद्धौ माने बंधे हैं, अस्याः माने इसके पादों माने पैर, इस बसंत सेना के पैर के बेड़ियों से बंधे हैं, येन माने जिससे स्वयं माने अपने आप नावतरत माने नहीं उतर रही है, इस बसंत सेना को मुझे क्यों उतारना पड़ रहा है? फिर कहता है भोह, अब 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 बात क्या है कि वास्तव में वहां बेड़ियों से ही बंधा हुआ बसंत सेन माने आर्यक उसके अंदर है। तब उत्थाय माने उठ करके और प्रवहणम उद्घाट्य, प्रवहण को खोलता है, गाड़ी को खोलता है। फिर कहता है भोह, डर जाता है कि नौ बसंत सेना, वसंत सेना खलु ऐसा, अरे ये बसंत सेना नहीं है, नौ माने नहीं है बसंत सेना, बसंत सेना खलु ऐसा, ऐसा माने यह खलु निश्चित रूप से बसंत सेन है, बसंत सेना नहीं है, मतलब ये तो कोई पुरुष आ गया है। तो चारुदत्त कहता है कि वयस्यलम परिहासेन न कालम अपेक्षते स्नेहा, ये सूक्ति है, याद कर लेना। चारुदत्त कहता है हे मित्र, अलम परिहासेन, परिहास मत करो, मजाक मत करो, अलम परिहासेन, परिहास मने मजाक, अलम मने मत करो, हे वयस्य हे मित्र, अथवा स्वयमेव अवतारयामि, अथवा मैं स्वयं ही अवतारयामि माने उतारता हूँ, अथवा मैं स्वयं ही उतारता हूँ, इति उत्तिष्ठते ऐसा बोल करके उठता है। आर्यक दृष्टवा माने देख करके बोलता है, अये अयमेव प्रवहण स्वामी न केवलम श्रुतिरमणीयः दृष्टिरमणीयोपि। ये जो है सूक्ति है कि आर्यक बोलता है देख करके कि अरे अयमेव प्रवहण स्वामी, अयमेव माने यही प्रवहण का यानी गाड़ी का स्वामी है, न केवलम श्रुतिरमणीयः, ये केवल श्रुति रमणीय है, सुनने में ही इसके ये अच्छा है, यानी कि गुण, इसके गुण इतने अच्छे हैं कि इसके बारे में अच्छी अच्छी बातें सुनी जाती हैं।
तो ऐसा ही नहीं है, ये देखने में भी अच्छा है। बात समझ में आई कि नहीं? न केवलम, नहीं केवल श्रुति यानी सुनने में ही रमणीय है, केवल इनके बारे में जो बातें सुनी जाती हैं वो वही बातें रमणीय है, ऐसी बात नहीं है, देखने में भी अच्छे लग रहे हैं। और दूसरी बात है, इनकी आवाज़ भी जो है बहुत मधुर आवाज़ है। तो न माने नहीं केवलम केवल श्रुति यानी सुनने में रमणीय है, या फिर इनके बारे में जो गुण सुने जाते हैं उन्हीं कारण ये रमणीय माने मनोहर हैं। रमणीय माने मनोहर हैं, सुंदर हैं। अपितु दृष्टि रमणीय, देखने में भी सुंदर हैं, सुनने में ही सुंदर नहीं, दृष्टि देखने में भी रमणीय माने सुंदर है, आंखों को भी रमणीय लगते हैं, अपि माने भी। हंत अरे रक्षिता अस्मि, अब तो मैं बच गया। अस्मि माने हूँ, रक्षिता माने रक्षित कर लिया गया। चारुदत्त प्रवहणम अधिरुह्य, प्रवहण पर चढ़ करके दृष्टवा देख करके, अरे तत् कोयम, अरे तत् माने तो, कोयम माने अयम का, यह कौन है? तत् माने तो, अयम का, यह कौन है? तो चारुदत्त श्लोक पढ़ता है, करिकर समबाहु सिंह पीनो नतांसः पृथुतर समवक्षास्ताम्रलोलायताक्षः कथमिदमसमानं प्राप्त एवं विधो यो बहत निगडमेकं पादलग्नं महात्मा। मालिनी छंद है। करिकर समबाहु, करी माने हाथी के, कर माने सूंड के, सम माने समान, बाहु मतलब बाहें हैं। करी माने हाथी के, कर माने सूंड के, सम माने समान, बाहु मतलब बाहें, हाथी की सूंड के समान बाहें हैं। और सिंह पीनोन्नतांसः, और ये जितने भी श्लोक हैं वो तो आपको पता ही होने चाहिए कि कौन सा श्लोक किसने कहा है। तो श्लोकों के बारे में मैं आपको बस इतना ही कह सकता हूँ। ये सूक्ति ना कह करके ये सारे श्लोक आपको पता ही होने चाहिए कौन सा श्लोक कौन कह रहा है। सिंह पीनोन्नतांसः यानी कि जो शेर है उस शेर के पीन माने जिस प्रकार से बड़े बड़े मोटे मोटे उन्नत माने ऊंचे उठे हुए अंश माने कंधे होते हैं, तो शेर के समान पीन मतलब माने स्थूल, उन्नत माने ऊंचे, अंश माने कंधे, तो सिंह के समान बड़े बड़े और ऊंचे उठे हुए कंधों वाला है यह। और प्रथुतर समबक्षाः, प्रथुतर का मतलब है अत्यंत विशाल, प्रथुतर यानी अत्यंत विशाल, समबक्षाः सम यानी कि जिसका बहुत ज्यादा ऊंचा नीचा ना हो इस प्रकार से, प्रथुतर माने अत्यंत विशाल, सम यानी कि ऊंचा नीचा ना हो, समान हो, इस प्रकार के वक्ष वक्षस्थल वाला, छाती वाला है। और ताम्र लोलायताक्षः, ताम्र वर्ण की लोल यानी चंचल और आयत यानी विशाल, अक्ष मतलब आंखों वाला है। बात समझ में आ गई कि नहीं? ताम्र वर्ण की तांबे के समान रंग वाली, लोल माने चंचल, आयत माने विशाल, अक्ष माने आंखों वाला है। और कथम इदम असमानम प्राप्त एवं विधोयो, कथम माने किस प्रकार से, इदम माने यह, असमानम माने इस असमान अवस्था को, अयोग्य अयोग्य निगड़ को, निगड़ यानी बेड़ियों को, कथम माने कैसे इदम माने यह, इस असमान निगड़ को, इस असमान माने के अनुचित मतलब जिससे बांधा नहीं जाना चाहिए, ऐसे असमान निगड़ यानी बेड़ियों को प्राप्त करके एवं विधा माने इस प्रकार का यह माने जो ये महात्मा है, ये महान आत्मा महापुरुष पाद लग्न माने पैर में लगे हुए निगड़ को, एक निगड़ को माने एक बेड़ी को पैर में बांधे हुए बहुत मने ढो रहा है। बात समझ में कि नहीं? कथम माने कैसे? इदम माने यह, इदम असमानम निगडम, इस असमान माने अनुचित निगड़ को जो कि पैर में लगा हुआ उस निगड़ को, एक निगड़ को, एक बेड़ी को बहुत माने ढो रहा है। एवं विधा इस प्रकार से यानी दुर्दशा में पड़ के, दुर्दशा को प्राप्त करके यह महान आत्मा महापुरुष यह माने जो इस प्रकार से एक निगड़ को असमान माने अनुचित, इदम माने इस निगड़ यानी बेड़ी को जो पाद लग्न पैर में लगी हुई है, ऐसी एक निगड़ को एक बेड़ी को बहुत ढो रहा है। ततः को भवान, तो आप कौन है? को मतलब कौन भवान माने आप कौन है? तो आर्य कहता है शरणागतः गोपाल प्रकृति आर्यकः अस्मि, मैं शरणागत हूँ आपके, और गोपाल प्रकृति यानी गोपाल स्वभाव वाला यानी ग्वाला हूँ। गोपाल प्रकृति मतलब गोपाल से पैदा हुआ, मैं गोपाल मेरे पिता हैं, तो गोपाल मेरे क्या है, प्रकृति यानी पिता हैं, तो ऐसे गोपाल से उत्पन्न मैं, गोपाल स्वभाव वाला मैं आर्यक अस्मि आर्यक हूँ। तो चारुदत्त कहता है किम घोषादानीय योसौ राज्ञा पालकेन बद्धा, कि किम माने क्या, घोष मतलब वही ग्वालों की बस्ती से आनी है माने ला करके, यो असौ माने जो यह रा, राज्ञा पालकेन माने राजा पालक ने बंधा मतलब बाँध दिया था। तो आर्य कहता है अथ किम, और क्या, मैं वही हूँ। तो चारुदत्त कहता है कि विधिनैव उपनीतस्त्वं चक्षुर्विषयमागतः अपि प्राणानहं जह्याम न तु त्वां शरणागतम। कि विधिना माने भाग्य के कारण, विधिना एव माने भाग्य के कारण ही उपनीतः त्वं माने त्वं माने तुम, उपनीत माने मेरे पास लाए गए हो, और चक्षुर विषय मागतः तुम मेरे आंखों के विषय में विषय को प्राप्त हुए हो, मतलब तुम मुझे दिखे हो। विधिना माने बड़े भाग्य से, एव माने ही, उपनीता माने पास लाए गए हो, तुम माने तुम, और चक्षु के विषय में तुम प्राप्त हुए हो मतलब मेरे चक्षु का विषय बने हो। अभी प्राणान अहम जह्याम, मैं अपने प्राणों को भले ही त्याग दूं, अपि माने भले ही प्राणान प्राणों को अहम माने मैं जह्याम त्याग दूंगा, न तो त्वाम शरणागतम, तू माने किंतु, न माने नहीं, त्वाम माने तुमको शरणागतम माने शरण में आए हुए मैं तुमको नहीं त्यागूँगा। तो आर्य का हर्षम नाटयति। आर्यक हर्ष का अभिनय करता है, बहुत खुश हो जाने का आर्यक अभिनय करता है। तो वर्धम चारुदत्त कहता है, वर्धमानक, चरणात निगडम अपने। अरे वर्धमानक, इसके पैरों से निगड माने बेड़ी को अपने मने हटाओ, चरणों से बेड़ी हटाओ तो चेट कहता है, यद आर्य आज्ञा पे जो आर्य आज्ञा देते हैं, तथा कृत्वा ऐसा करके आर्य अपनी तानी निगडानी। हे आर्य, मैंने निगड़ों को, बेड़ियों को अपनी तानी माने हटा दिया है। तो आर्य कहता है कि स्नेहमयानी अन्यानि दृढ़तराणी दत्तानि। स्नेहमय यानी प्रेम की अन्यानि माने दूसरी बेड़ियाँ दृढ़तर माने और ज़्यादा कठोर बेड़ियाँ दत्तानि मैंने डाल दी हैं। बात समझ में आई कि नहीं? स्नेहमयानी यानी प्रेममयी, प्रेम की अन्यान माने दूसरी, दृढ़तर माने बहुत कठिन बेड़ियाँ दत्तान माने डाल दी हैं, प्रेम की बेड़ियाँ आपने बहुत कठिन बेड़ियाँ डाल दी हैं। तो विदूषक कहता है गुस्सा होकर के कि संगच्छस्व निगडानी एसोपि मुक्ता सांप्रतम वयम व्रजिष्यामः। मतलब संगच्छस्व निगडानी, निगड यानी बेड़ियों को, संगच्छस्व मतलब पहन लो, बेड़ियों को क्या करो, पहन लो अपने पैरों में। एसो अपि मुक्ता, यह भी जो है मुक्त हो गया है, यह मतलब यह जो है आर्यक तो अब छूट गया है, ऐसा आप माने आर्य का मुक्ता मने मुक्त हो गया है। और निगड यानी बेड़ियों को संगच्छस्व मतलब पहन लो, अब इसकी जो बेड़ियां पैरों में थी ये हम लोग अब पहन लेते हैं। क्यों? सांप्रतम माने हम अब अब वयम माने हम ब्रजिष्याम माने चलेंगे, माने अब हम लोग कारागार में जाएंगे तो अब हम लोग जो है बेड़ियां डाल लेते हैं। सांप्रतम मतलब अब, वयम माने हम, व्रजिष्यामः माने चलेंगे कहाँ? कारागार में। अब हम लोग कारागार में चलेंगे तो अब हम लोग बेड़ियां डाल लेते हैं। तो चारुदत्त कहता है धिक शांतम, अरे धिक माने धिक्कार है ऐसी बात को, शांतम माने शांत हो जा। तो आर्य कहता है सखे चारुदत्त, हे मित्र चारुदत्त, अहमप माने मैं भी, प्रणयेन इदम प्रवहणम आरूढ़ा, मैं चूंकि मुझे तुम लगे कि मेरे जैसी ही अवस्था वाले हो, तो मैं प्रेम के कारण ही, तुम्हारे प्रेम के कारण ही, स्नेह के कारण ही, अहमप माने मैं भी, प्रणयन माने स्नेह के कारण ही, इदम माने इस प्रवहण माने गाड़ी पर आरूढ़ माने चढ़ा हूं, तत् माने तो क्षंतव्यम क्षमा करिए। चारुदत्त कहता है अलंकृता अस्मि, मैं अलंकृत हूँ, अलंकृता अस्मि माने अलंकृत हूँ, मेरी शोभा माने शोभा बढ़ी है। स्वयं ग्राही, स्वयं ग्राह प्रणयन भवता, जो स्वयं माने अपने आप ही, ग्राह मतलब ग्रहण करने वाले, प्रणय माने प्रेम के कारण, भवता माने आपके, मतलब स्वयं ग्राह प्रणयन माने स्वयं ही ग्रहण कर, करना किया है प्रणय को जिन्होंने, स्वयं ही प्रेम जिन्होंने किया है। बात समझ में आई कि नहीं? स्वयं माने अपने आप ही ग्राह ग्राह प्रणय मतलब प्रणय का ग्रहण किया है, प्रणय के कारण जो आप मेरी गाड़ी पर चढ़े हैं तो ऐसे भवता मतलब ऐसे इस ऐसे आपके द्वारा मैं अलंकृत कर दिया गया हूँ। तो आर्य कहता अभ्यनुज्ञातो भवता गंतुम इच्छामि। अभ्यनुज्ञाता मतलब अनुमति पाकर के भवता मतलब आपके द्वारा गंतुम इच्छा में जाना चाहता हूँ। अभ्यनुज्ञाता यानी अनुमति पाकर के भवता माने आपके द्वारा गंतुम इच्छा में जाना चाहता हूँ। चारुदत्त कहता है गम्यताम जाइए। तो आर्य कहता है भवतु ठीक है अवतरामी, ठीक है उतरता हूँ। तो अभी तक वो गाड़ी के ऊपर ही चढ़ा हुआ था। तो चारुदत्त कहता है सखे न अवतरतव्यम। अरे कहता है भवतु ठीक है अवतराम उतर के चलो मैं चला जाता हूँ, आप अपनी गाड़ी से अपने घर जाइए। तो चारुदत्त कहता है हे मित्र न अवतरतव्यम, नहीं उतरना चाहिए, अभी आपको उतरना नहीं चाहिए, अभी मत उतरिए। क्यों? प्रत्यग्र अपनीत संयमनस्य, प्रत्यग्र माने ताजे ताजे, अपनीत माने हटाया है, संयमन माने बेड़ी जिसकी, तो प्रत्यग्र मतलब होता है ताजी ताजी एकदम नई, अपनीत मतलब हटाया है, संयमन माने बेड़ी जिसकी, जिसकी अभी अभी बेड़ियां हटी हैं, अभी अभी तुम्हारे पैर से बेड़ियां हटाई हैं। तो भवता माने आपकी अलघु संचारा गति, आपकी जो गति है वो अलघु संचारा है, माने लघु मतलब शीघ्रता से संचार करने वाली गति आपकी नहीं है। भवता माने आपकी अलघु संचारा, लघु मतलब शीघ्रता से और अलघु माने देर से, संचारा माने चलने वाली गति, मतलब आप बहुत धीरे धीरे चल पा रहे हैं, आपकी गति धीरे धीरे चलने वाली है। और सुलभ पुरुष संचारे अस्मिन प्रदेशे, सुलभ माने सुलभता से, आसानी से, पुरुष यानी सिपाही, पुरुष माने सिपाही आपको आसानी से मिल सकते हैं। तो सुलभ यानी कि आसानी से, पुरुष यानी कि सिपाहियों के संचार मतलब चलने वाले अस्मिन प्रदेशे इस जगह में, यहाँ पर सुलभता से पुरुष यानी राजा के पुरुष सिपाही संचार माने चल रहे हैं अस्मिन प्रदेश इस जगह में। तो प्रवहणम विश्वासम उत्पादयति, ये जो प्रवहण माने गाड़ी है वो विश्वास को उत्पन्न करती है कि चारुदत्त का प्रवहण जा रहा है, इसलिए कोई भी तुम्हारी तरफ ये विचार करने का साहस नहीं करेगा। तो नहीं तो इसमें सुलभता से राजा के पुरुष इसमें चल रहे हैं। तो ऐसे राजाओं के, राजा के पुरुषों के संचार वाले इस प्रदेश में प्रवहण जो है विश्वास उत्पन्न करता है। तत् माने तो प्रवहणे नैव गम्यताम, आप गाड़ी से ही गम्यताम माने जाइए। तो मृत आर्य कहता है यथा आह भवान, जैसा आप कहते हैं, जैसी आपकी आज्ञा। तो चारुदत्त श्लोक बोलता है कि क्षेमेण ब्रज बांधवान, क्षेम मतलब माने आराम से, कुशलता के साथ। क्षेम यानी कुशलता के साथ, ब्रज माने जाओ, बांधवान यानी अपने बांधवों के पास। तो आर्य कहता है कि ननुमया लब्धो भवान बांधवा, ननु माने अरे, मया लब्धा मैंने पा लिया है भवान माने आपको बांधव यानी बांधव के रूप में। मैंने ही आपको अपने बंधु बांधव के रूप में पा लिया है। तो चारुदत्त कहता है, स्मर्तव्योस्मि कथांतरेषु भवता। कथांतर यानी कि कथाओं के मध्य में, यानी प्रसंग चले तो मुझको भी, मैं भी भवता माने आपके द्वारा अस्मर्तव्य अस्मि याद किया जाऊँ, मैं भी आपके द्वारा याद किया जाऊँ। तो आर्य कहता है, स्वात्मा भी विस्मर्यते, क्या अपने आप को भी कोई भूल सकता है? स्वात्मा मतलब अपने आप को अपने माने भी विस्मर्यते भूल सकता है, क्या अपना आत्मा भी भूला जाता है क्या? तो चारुदत्त माने तात्पर्य यह है कि मैं तो आप आप मेरे आत्मा के तुल्य हैं, मैं आपको कभी नहीं भूल सकता। तो चारुदत्त कहता है, त्वाम रक्षन्तु पथि प्रयांत ममराह। त्वाम माने तुम्हारी रक्षण तो रक्षा करें, पथि माने रास्ते में, प्रयांतम माने जाते हुए, अमराह माने देवता। तो तुम जब रास्ते में जा रहे हो तो तुम्हारी अमर माने देवता लोग रक्षा करें। तो आर्य कहता है, संरक्षितो हम तो या अहम माने मैं, तो या माने तुम्हारे द्वारा, संरक्षिता मतलब संरक्षित कर लिया गया हूँ, अब देवताओं के द्वारा रक्षा करने की जरूरत नहीं है। तो चारुदत्त कहता है, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, स्वैर भाग्य ही परिरक्षितो असि, स्व ही भाग्य ही, स्व ही माने अपने, भाग्य ही भाग्यों के कारण, परिरक्षिता माने परिरक्षित, असी माने हो, तुम अपने भाग्य के कारण परिरक्षित हो। तो आर्य कहता है, नहीं नहीं, ननु माने अरे हे चारुदत्त, तत्रापि हेतु भवान, तत्राप माने इसमें भी, हेतु माने कारण, भवान माने आप, इसमें भी आप ही कारण है, तत्राप माने इसमें भी आप, भवान हेतु माने आप ही हेतु हैं। तो चारुदत्त कहता है, यदि उद्यते पालके महती रक्षा न वर्तते तच्छीघ्रम अपक्रामतु भवान। माने यत माने चूंकि, उद्यते पालके मतलब पालक जब उद्यत हो जाएगा, माने अगर पालक पकड़ने के लिए उठ पड़ेगा, तो यत माने चूंकि उद्यते पालके, पालक मतलब चूंकि जो पालक राजा है, दुष्ट राजा, वो तुमको पकड़ने के लिए उद्यत है, इसलिए महती रक्षा न वर्तते, बहुत ज्यादा जो है रक्षा की व्यवस्था नहीं है, महती बहुत ज्यादा रक्षा मतलब रक्षा की व्यवस्था न वर्तते नहीं है, इसलिए तत् माने तो, शीघ्रम माने जल्दी ही, अपक्रामत माने भाग जाइए, भवान माने आप, आप शीघ्र ही भाग जाइए। आर्य कहता है एवं ठीक है, ऐसा ही है, पुनर्दर्शनाय, एवं माने ऐसा ही करता हूँ मैं, भागता हूँ, पुनर् माने फिर से, दर्शनाय मतलब जाने के लिए, मैं फिर से, फिर से मिलने के लिए, फिर से दर्शन करने के लिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ। इति ऐसा बोल के निष्क्रांता मैंने निकल जाता है। तो चारुदत्त बोलता है, कि कृत्वैवं मनुजपतेर्महद् स्थातुम ही क्षणमपि न प्रशस्तमस्मिन्। मैत्रेय क्षिप निगडम पुराण कूपे पश्येयुः क्षितिपतयो ही चार दृष्टिया। चारुदत्त कहता है, कृत्वा एवं एवं माने ऐसा कृत्वा माने करके, मनुजपतेर महद बेलीकम मनुजपति यानी राजा, मनुज माने मनुष्यों का पति यानी स्वामी राजा। तो उस राजा का ये जो महद वेलीक माने बहुत ज़्यादा अपराध, महत माने बहुत बड़ा, वेलीक माने अपराध, कृत्वा माने करके एवं माने इस प्रकार से मनुजपति माने राजा का महत माने बहुत बड़ा, बेलीक माने अपराध, कृत्वा करके एवं माने इस प्रकार से अस्थातुम ही क्षणमपि न प्रशस्तमस्मिन ही माने निश्चित रूप से अस्थातुम माने यहाँ स्थित रहना, क्षण माने थोड़ी देर के लिए अपि माने भी न माने नहीं है, प्रशस्तम माने सही, अस्मिन माने यहाँ पर। यहाँ पर थोड़ी देर भी रहना अच्छा नहीं है, प्रशस्त माने अच्छा सही, अस्मिन माने इस जगह में क्षणमपि स्थातुम न प्रशस्तम, क्षण भर के लिए भी खड़े रहना अच्छा नहीं है। हे मैत्रेय, क्षिप निगडम पुराण कूपे, निगड़ माने इस बेड़ी को, पुराण माने पुराने कूप माने कुएँ में छिप माने फेंक दो। पश्येयु माने देख लेंगे, नहीं तो क्षितिपतयो ही चार दृष्टिया, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण सूक्ति है। क्योंकि जो क्षितिपति यानी क्षितिपति कौन होते हैं? क्षिति मतलब भूमि के पति माने स्वामी यानी राजा लोग ही, मतलब चूँकि चार दृष्टि से, गुप्तचरों की दृष्टि से, चार माने गुप्तचरों की दृष्टि से पश्येयु मतलब देख लेंगे, क्योंकि राजा लोगों के पास गुप्तचर ही दृष्टि होते हैं, तो वो गुप्तचर रूपी आँखों से सब चीजें देख लेते हैं। तो चार यानी गुप्तचर रूपी दृष्टि से क्षितिपति यानी राजा लोग ही माने नहीं तो माने चूँकि पश्येयु माने देख लेंगे, इसीलिए हे मैत्रेय, हे विदूषक, निगडम माने इस निगड़ को माने बेड़ियों को पुराण माने पुराने कुएँ में छिप माने फेंक दो। और इस प्रकार से राजा का महद माने बहुत ज्यादा बिली का अपराध कृत्वा करके एवं इस प्रकार से क्षणमपि न क्षणमपि स्थातुम थोड़ी देर भी यहाँ खड़े रहना प्रशस्तम माने प्रशंसनीय न नहीं है अस्मिन माने इस जगह पर। वाम मतलब बाईं, अक्षी माने आंख का स्पंदन मतलब फड़कने को सूचयित्वा सूचित करता है। वाम मतलब बाईं, अक्षी माने आंख के स्पंदन माने फड़कने को सूचयित्वा मतलब सूचन करता है, बाईं आंख के फड़कने का सूचन करता है कि सखे मैत्रेय, हे मैत्रेय, मेरी बाईं आंख फड़क रही है। और बाईं आंख फड़कना पुरुष के लिए शुभ नहीं होता। पिछले वाले अंक में हमने देखा था बसंत सेना की दाईं आंख फड़क रही थी और इसकी बाईं आंख फड़क रही है। इसका मतलब लगातार अशुभ को सूचित करने वाली बातें सामने आई आ, माने आ रही हैं। इसका मतलब कोई बहुत बड़ी घटना होने वाली है और वो घटना यही है कि चा बसंत सेना मार दी जाएगी और उसके अपराध में चारुदत्त भी फांसी के फंदे पर ले जाया जाएगा।
तो कहता है, सखे मैत्रेय मैत्रेय, वसंत सेना दर्शनोत्सुकोयम जनः। वसंत सेना के को दर्शन मने देखने का उत्सुक है, अयम माने यह जन माने मनुष्य। मतलब यह मैं मनुष्य जो चारुदत्त, मैं वसंत सेना के दर्शन का उत्सुक हूँ, वसंत सेना को देखना चाहता हूँ। अयम जना यह जन वसंत सेना के दर्शन का उत्सुक है। पश्य माने देखो, अपस्थितः अद्यताम कांताम वामम स्फुरत लोचनम। अपस्थितः मतलब न देखते हुए, पश्य माने देखो कि अपस्थितः न देखते हुए अद्य माने आज, ताम माने उस कांता माने प्रिया को न देखते हुए, मेरा वामम स्फुरत लोचनम, मेरा बायां स्फुरत माने फड़क रहा है, लोचन माने आंख, मेरी बाई आंख फड़क रही है। अकारण परित्रस्तम, बिना कारण के ही परित्रस्त माने घबराया हुआ। मम हृदयम व्यथते, मेरा हृदय व्यथित हो रहा है। अकारण माने बिना कारण के ही परित्रस्तम माने घबराया हुआ। मम हृदयम व्यथते, मेरा हृदय व्यथित हो रहा है। तत् माने तो ए ही माने आओ, गच्छावह माने चलते हैं तो आओ चलते हैं। परिक्रम यानी घूम करके, कथम अनभिमुखम अनाभ्युदयिकम श्रमणक दर्शनम। ये देखो, पहले तो बाई आंख फड़क रही थी, अब इसको कौन दिख गया? बौद्ध भिक्षु दिख गया। कथम माने कैसे, अभिमुखम माने सामने, अनाभ्युदयिकम मतलब कि नाश करने वाला, अभ्युदय मतलब उन्नति करने वाला, और अनाभ्युदयिक मतलब उन्नति नहीं अवनति करने वाला, गड्ढे में गिराने वाला, श्रमणक यानी बौद्ध भिक्षु का दर्शन हो गया। अरे ये बौद्ध संन्यासी का जो दर्शन है ये अनाभ्युदयिक है, यानी कि उन्नति करने वाला नहीं है, अभ्युदय अभ्युदयिक नहीं है, गड्ढे में डालने वाला। ऐसा कथम माने कैसे, अभिमुखम माने सामने ही ये दर्शन, श्रमणक का दर्शन हो गया। फिर विचार करके प्रविशत वयम अनेन पथा, प्रविशत माने प्रवेश करे, अयम माने यह श्रमणक जो भिक्षु है वह, अयम माने इस प्रवेश, अनेन माने इस पथा माने पथ से, अनेन पथा इस मार्ग से, अयम भिक्षु या भिक्षु प्रविशत प्रवेश करे विचार करके, वयमपि अनेन एव पथा गच्छामः, वयमपि माने हम भी, वयम अपि माने हम भी, अनेन एव माने इस ही पथा माने मार्ग से गच्छामः माने जाएंगे, वयम अपि हम भी, अनेन एव पथा इस ही मार्ग से गच्छामः माने जाएंगे, अनेन माने इस एव माने ही पथा माने मार्ग से गच्छामः जाएंगे। इति निष्क्रांताः सर्वे इस प्रकार से सब निकल जाते हैं। इति आर्यकापवाहनम नाम सप्तमो अंकः। ये आर्यक का जो अपवाहन है, अपवाहन का मतलब अपहरण करना, तो अपहरण मतलब जो जहां जा रहा था उन्हें वो पकड़ में नहीं आया, फिर चारुदत्त के पास पहुंच गया। तो इस प्रकार से आर्यक का जो अपवाहन है यानी कि चारुदत्त के पास पहुंच जाना, इस नाम वाला सातवां अंक समाप्त होता है। श्रमणक मतलब होता है भिक्षु। अब यहाँ पर जो है असगुन की परंपरा चल रही है, सगुन नहीं हो रहा, कोई अच्छा अच्छी चीज को सूचित करने वाला निमित्त नहीं है, असगुनों की क्या है परंपरा है बहुत ज्यादा, क्योंकि बसंत सेना और को बाईं आंख फड़क रही, दाईं आंख फड़क रही थी, चारुदत्त की पहले बाईं आंख फड़की, फिर उसको बौद्ध भिक्षु दिख गया। तो चारुदत्त और बसंत सेना के अनिष्ट को, आगे होने वाले अनिष्ट को सूचित करने के लिए असगुनों की परंपरा है।
जैसे यथा एतद अंकादौ इस अंक के आदि में और गतांक की समाप्ति में, इस अंक के शुरू में और गतांक की समाप्ति में बसंत सेना के दक्षिण आंख का स्फुरण और हुआ था, वैसे ही यहाँ पर भी जो है इसकी बाईं आंख की स्फुरण और भिक्षु का दर्शन ये बता रहा है कि अशुभ का सूचक है। इनके स्फुरण जो है वो इनका फल अनुपदम माने अभी तुरंत आगे आठवें अंक में आपको मिलेगा, जब बसंत सेना सकार के द्वारा मार दी जाएगी अथवा मारण के कल्प उसको यातना दी जाएगी, मार डालने के तुल्य यातना दी जाएगी। और चारुदत्त को बसंत सेना, चारुदत्त के द्वारा बसंत सेना मार दी गई, इस ऐसा उसके ऊपर अपराध लगेगा तो चारुदत्त को पकड़ लिया जाएगा और उसको वध के लिए ले जाया जाएगा। ये जो है अशुगुनों का फल होगा। फिर अंत में भाग्य के कारण सारी आपदाओं का निवारण हो जाएगा, वो बात की बात है। तो ठीक है, इस अंक को, ये अंक समाप्त हो चुका है, इस पाठ को यहीं तक रहने देते हैं। अगले पाठ में हम लोग अगले अंक को देख लेंगे। सर्वेभ्यो नमो नमः।